हाँ भाई, welcome to Gkworld. देखिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं उत्तर प्रदेश स्पेशल करंट अफेयर। देखिए आप सबको पता है कि उत्तर प्रदेश में परीक्षाओं का आगमन हो शुरू हो चुका है। यूपी ट्रिपल एस सी के एग्जाम लगे हुए हैं, फिर यूपी पुलिस के भी एग्जाम है और आगे और भी एग्जाम्स होंगे आपके। तो आपको करना क्या है, इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। हाँ, पर एक बात मैं ज़रूर बोलना चाहूँगा कि देखिए हम लोग बहुत सारा डाटा जो है स्टोर करते हैं, पर कभी कभार कुछ ऐसा छूट जाता है जो हमको नहीं मिल पाता है। तो आप जिस ज़िले से भी देख रहे हो, आपके ज़िले में कुछ भी स्पेशली हुआ हो जो करंट अफेयर के अकॉर्डिंग हो, तो आप उसका कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। ये करिएगा जिस भी ज़िले से हो, आप पिछहत्तर ज़िले हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, आप किसी भी ज़िले से इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप अपने उस ज़िले का जो है जो भी बड़ा काम अभी हाल ही में हुआ हो जो करंट अफेयर के लेवल का हो, तो आप उसे कमेंट करके बताइएगा। बाकी हमने जो है पूरी कोशिश करी है लगभग सभी करंट अफेयर को इस वीडियो में लेने से, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो का पहला ही क्वेश्चन क्या है कि रेणुका जी बहुउद्देशीय बांध परियोजना जो कि उत्तराखंड, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, ठीक है, उत्तराखंड, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। इस बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस हिमालयन नदी पर किया जा रहा है? तो आपको एक चीज़ याद रखना है कि रेणुका जी बहुउद्देशीय बांध परियोजना जो कि कई राज्यों की सम्मिलित परियोजना है, जिसमें से उत्तर प्रदेश भी है। आपसे बोला क्या जा रहा है कि इस बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस हिमालयन नदी पर किया जा रहा है, या यानी बोल रहे हैं आपसे कि हिमालय से निकलने वाली किस नदी पर रेणुका जी बहुउद्देशीय बांध परियोजना का निर्माण किया जा रहा है, जो कि संयुक्त राज्यों की परियोजना है। तो आपको याद रखना है ये परियोजना संबंधित है यमुना नदी पर, ठीक है। रेणुका जी बहुउद्देशीय बांध परियोजना यमुना नदी पर निर्मित की जा रही है और ये उत्तराखंड, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और उत्तर प्रदेश की क्या है, संयुक्त परियोजना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में 2019 के पंद्रहवें भारतीय प्रवासी दिवस का आयोजन किया गया। इस वर्ष भारतीय प्रवासी दिवस 9 जनवरी को ना आयोजित कर किस तिथि को आयोजित किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए एक तो आपसे क्वेश्चन डायरेक्ट यही पूछा जाएगा कि 2019 में भारतीय प्रवासी दिवस कहाँ पर आयोजित हुए, तो आपको याद रखना है यूपी के वाराणसी में ये आयोजित हुए। फिर आपसे पूछा जाएगा कि 2019 में आयोजित भारतीय प्रवासी दिवस किस नंबर का था, तो आपको ये भी याद रखना पड़ेगा कि पंद्रहवें भारतीय प्रवासी दिवस थे। देखिए प्रत्येक वर्ष जो था ये 9 जनवरी को मनाया जाता था, लेकिन इस बार जो है इसकी जो है डेट चेंज कर दी गई। रीज़न क्या है अभी भी आपको बताते हैं। 9 जनवरी को क्यों मनाया जाता है भारतीय प्रवासी दिवस, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। देखिए इसी दिन महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस लौटे थे, जिस उपलक्ष्य में भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। लेकिन इस वर्ष जो है ये 9 जनवरी को नहीं मनाया गया। ये कब मनाया गया? ये 21 जनवरी को मनाया गया। और इसका रीज़न क्या था, देखिए आपको पता है कि प्रयागराज में कुंभ मेले लगे थे, तो बहुत सारे लोग जो हैं भारत में आते हैं इस दिवस के मौके पर, तो गवर्नमेंट चाहती थी कि वो कुंभ मेला भी घूम सकें, जिस कारण क्या है इन्होंने 9 जनवरी को जो है भारतीय प्रवासी दिवस आयोजित ना कर कर 21 जनवरी को आयोजित किया गया, ठीक है। और भारतीय प्रवासी दिवस 3 दिन चले, 21 से 23 जनवरी तक जो है आपके भारतीय प्रवासी दिवस का आयोजन किया गया। तो यार रखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस बार जो है 9 जनवरी को ये आयोजित नहीं हुआ है, ये 21 जनवरी को आयोजित हुआ है कुंभ मेले के कारण, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि प्रत्येक वर्ष 9 जनवरी को आयोजित होने वाला भारतीय प्रवासी दिवस, जिसमें प्रवासी व्यक्तियों को सम्मान भी प्रदान किया जाता है, इस वर्ष आयोजित हुए भारतीय प्रवासी दिवस में निम्नलिखित में किसे सम्मानित किया गया? तो आपको बता दूं मैं फिर से कि ये अब जो है इस साल से फिर से अगले साल से क्या होंगे, ये 9 जनवरी को ही आयोजित होंगे, लेकिन 2019 में ही सिर्फ चेंज किया गया, ठीक है। तो भारतीय प्रवासी दिवस के उपलक्ष्य में लोगों को सम्मान भी दिया जाता है जो प्रवासी है भारत के अंदर। तो इस बार जो है किन्हें सम्मान दिया गया है, तो आपको याद रखना है उपयुक्त सभी, क्योंकि गीता गोपीनाथ, हिमांशु गुलारी और अनिल सुकलाल, इन तीनों को ही भारतीय प्रवासी दिवस के मौके पर सम्मानित किया गया, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा उत्तर प्रदेश में स्थित अंग्रेजों के समय से रॉबर्ट्सगंज रेलवे स्टेशन का नाम परिवर्तित कर क्या कर दिया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, याद रखिएगा। अंग्रेजों के समय से इसको क्या बोलते थे, रॉबर्ट्सगंज रेलवे स्टेशन बोलते थे, परंतु केंद्रीय गृह मंत्रालय ने जो है इसका नाम चेंज कर दिया। उत्तर प्रदेश का महत्वपूर्ण स्टेशन है, महत्वपूर्ण शहर भी है, महत्वपूर्ण जिला भी है। तो आपको याद रखना है सोनभद्र रेलवे स्टेशन, जैसे पहले रॉबर्ट्सगंज रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाता था, लेकिन इसे अब जो है केंद्रीय गृह मंत्रालय ने चेंज कर दिया और प्रेजेंट टाइम इसका नाम क्या होगा, सोनभद्र रेलवे स्टेशन। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अगर दीनदयाल पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय में उत्तर प्रदेश के किस पशु प्रजनन केंद्र की जो है स्थापना की गई है? तो आपको याद रखना है दीनदयाल पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय में जो है कि बकरी प्रजनन केंद्र की स्थापना फर्स्ट टाइम की गई है उत्तर प्रदेश के अंदर। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें, 2019 में आयोजित हुए भव्य कुंभ मेले ने अनेकों विश्व रिकॉर्ड बनाए, निम्नलिखित में उस रिकॉर्ड का चयन करें जिसे गिनीज वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड में दर्ज किया गया। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको पता है कि 2019 में बहुत ही भव्य मेला आयोजित हुआ है, कुंभ मेला, जो कि प्रयागराज में आयोजित हुआ है। आपको याद रखना है यातायात जनसमूह नियंत्रण में इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, यानी इतनी भीड़ होने के बावजूद भी इन्होंने जो नियंत्रण किया है वो काबिल तारीफ़ थी। फिर पेंट माई सिटी, ठीक है, पेंट माई सिटी के तहत इन्होंने जो दीवारों पर पेंटिंग करी है पूरे शहर के अंदर, वो भी मतलब उल्लेखनीय थी, ठीक है। फिर बात करें अगर अपशिष्ट प्रबंधन, यानी मेला था और बहुत सारी जो कूड़ा करकट भी गंदगी भी निकल रही थी, लेकिन उसका भी इन्होंने प्रबंधन बहुत ही बढ़िया किया। तो इन सभी में इन्होंने क्या है गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड बनाया, यानी इतना बड़ा एरिया, इतना बड़ा मेला, इतना कुछ होने के बावजूद भी ऐसी कोई भी जो है अव्यवस्था नहीं दिखाई दी, जिस कारण इन्हें गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करा लिया। तो ये काफ़ी काबिल तारीफ था इस बार ये काम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें, 21 जून को 2019 को वाराणसी में आयोजित हुए भारतीय प्रवासी दिवस की थीम क्या थी? तो अभी हमने आपको बताया कि इस वर्ष जो है 21 जून को आयोजित किया गया है भारतीय प्रवासी दिवस वाराणसी के अंदर। तो इस वर्ष जो इस दिवस की थीम क्या थी, तो आपको याद रखना है नए भारत के निर्माण में प्रवासी भारतीयों की भूमिका, ये इस वर्ष जो है भारतीय प्रवासी दिवस की थीम थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें, उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर दीनदयाल हस्तकला संकुल केंद्र की हाल ही में जो है उद्घाटन किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर दीनदयाल हस्तकला संकुल केंद्र यानी हस्तकला के लिए अच्छा केंद्र स्थापित किया गया है, तो ये कहाँ पर स्थापित किया है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो आपको याद रखना है ये वाराणसी में जो है स्थापित किया गया है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, उत्तर प्रदेश के अंदर विश्व के सबसे बड़े एक्सप्रेस वे गंगा एक्सप्रेस वे को हाल ही में मंजूरी प्रदान कर दी गई है। एक्सप्रेस वे की जो संभावित लंबाई कितनी है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। गंगा एक्सप्रेस वे विश्व का सबसे बड़ा एक्सप्रेस वे होगा और ये उत्तर प्रदेश के अंदर बनने वाला है। तो इसकी जो संभावित लंबाई अगर हम बात करें ये 600 किलोमीटर की होगी। ठीक है, तो ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, उत्तर प्रदेश में आयोजित कुंभ मेले को ध्यान में रखते हुए उत्तर मध्य रेलवे ने किस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके पूछा क्या जाएगा कि उत्तर मध्य रेलवे ने कुंभ मेले में कौन सा मोबाइल ऐप जो है लॉन्च किया, तो आपको याद रखना है rail Kumbh Seva mobile app. Second number वाला आंसर बिल्कुल ठीक है, रेल कुंभ सेवा मोबाइल ऐप को जो है लॉन्च किया है उत्तर मध्य रेलवे ने जो है कुंभ मेले को ध्यान में रखते हुए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उत्तर प्रदेश के किस शहर में गंगा जल परियोजना का शुभारंभ किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्या बोल रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया है, उत्तर प्रदेश के अंदर किया गया है, किस शहर के अंदर किया गया है, परियोजना का नाम क्या है? गंगा जल परियोजना। तो आपको याद रखना है ये आगरा शहर में शुरू की गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, उत्तर प्रदेश सरकार ने निराश्रित व्यक्तियों की पेंशन धनराशि 400 से बढ़ाकर कितनी कर दी है? भाई बहुत एग्जाम में पूछा गया ये क्वेश्चन और बहुत ज़्यादा हाईलाइट भी हुआ, कितनी रुपए बढ़ाई आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो आपको लेना उत्तर प्रदेश सरकार ने निराश्रित व्यक्तियों की पेंशन धनराशि 400 से बढ़ाकर 500 कर दी गई, यानी इन्होंने 100 रुपये बढ़ा दिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, रणजी ट्रॉफी 2018-19 क्वार्टर फाइनल के मैच उत्तर प्रदेश के किस स्टेडियम में खेले गए जिसमें सौराष्ट्र ने जीत हासिल की? तो आपको वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, रणजी ट्रॉफी 2018-19 का क्वार्टर फाइनल कहाँ पर खेला गया है, उत्तर प्रदेश के किस स्टेडियम में खेला गया है जिसमें किसने जीत हासिल की है? सौराष्ट्र ने जो है जीत हासिल की है। तो आपको याद रखना है श्री अटल बिहारी वाजपेयी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम, जिसका नाम पहले इकाना था लेकिन बाद में इसको चेंज कर दिया, लखनऊ में ये जो एक मैच खेले गए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, इंडियन पेंट कॉन्फ्रेंस 2019 का आयोजन उत्तर प्रदेश के किस शहर में किया गया जिसका विषय था पेंट पर चर्चा नए आयाम हैं। ठीक है, याद रखिएगा वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंडियन पेंट कॉन्फ्रेंस 2019 का आयोजन उत्तर प्रदेश के किस शहर में किया गया जिसका जो आपका थीम क्या था? पेंट पर चर्चा नए आयाम हैं। तो ये कहाँ पर किया गया, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो याद रखिएगा ये भी आपका आगरा में आयोजित किया गया। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद द्वारा महर्षि भरद्वाज की प्रतिमा का अनावरण किया गया तथा उत्तर प्रदेश के किस शहर में गांधीवादी पुनरुत्थान शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया गया। तो यहाँ पर दो काम किए गए, एक तो महर्षि भरद्वाज की प्रतिमा का आवरण किया, किसने किया है? राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी ने किया है। और गांधीवादी पुनरुत्थान शिखर सम्मेलन का भी जो है आयोजन किया गया है। तो ये उत्तर प्रदेश के शहर में किया गया है, प्रयागराज में किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, भारतीय व्यापार संवर्धन परिषद द्वारा केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय द्वारा उत्तर प्रदेश के नोएडा में आयोजित इंडस फूड मीट 2019 का आयोजन किया गया। इस आयोजन में उत्तर प्रदेश का साथ भागीदारी राज्य कौन था? तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, इंडस फूड मीट 2019 का आयोजन उत्तर प्रदेश के अंदर किया गया है। ठीक है, आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि जो आ, इसका जो है आयोजन में जो उत्तर प्रदेश का भागीदारी राज्य कौन सा था? तो आपको याद रखना इस आयोजन में उत्तर प्रदेश का भागीदारी राज्य था ओडिशा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, गंगा नदी में किस अपशिष्ट को अच्छी तरह से साफ करने हेतु उत्तर प्रदेश के स्टार्टअप हेल्प ग्रीन को संयुक्त राष्ट्र द्वारा सम्मानित किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा कि उत्तर प्रदेश सरकार ने अच्छा काम किया है और क्या किया है, फूलों के अपशिष्ट गंगा नदी से बहुत अच्छे से इन्होंने क्लीन कर दिया है, जिससे क्या है इन्हें संयुक्त राष्ट्र द्वारा सम्मानित भी किया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें, उत्तर प्रदेश सरकार ने वर्ष 2019-20 के लिए कितनी धनराशि आवंटित की है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या बोल रहे हैं, उत्तर प्रदेश सरकार ने वर्ष 2019-20 के लिए कितनी धनराशि आवंटित की है बजट में? ठीक है, बजट करना मैं भूल गया हूँ, बजट याद रखिएगा। हाँ ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार ने वर्ष 19-20 के बजट के लिए कितनी धनराशि जो है आवंटित की है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका होगा 4.79 लाख करोड़ रुपए, जो कि 2019-20 के लिए बजट में धनराशि आवंटित की गई है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें, उत्तर प्रदेश सरकार ने आंगनवाड़ी केंद्रों पर हर महीने किस तिथि को बालिका दिवस मनाने का फैसला किया है? याद रखिएगा, हर महीने बालिका दिवस मनाने का फैसला किया है, कहाँ पर? आंगनवाड़ी केंद्रों पर। तो आपको याद रखना 8 तारीख को, प्रत्येक महीने की 8 तारीख को बालिका दिवस मनाने का फैसला इन्होंने किया है। और उन बालिकाओं के लिए क्या है जिन्होंने पढ़ाई छोड़ दी है या फिर जो कुपोषण के शिकार हैं, उनके लिए ये जो है बालिका दिवस हर महीने की तिथि को मनाने की घोषणा की है उत्तर प्रदेश सरकार ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, धनराशि 2000 की 3 किस्तों में दिए जाने वाली सीमांत किसानों को 6000 रुपये प्रति वर्ष प्रदान करने वाली जो किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत प्रधानमंत्री मोदी ने किस स्थान पर की है? तो आपको याद रखना है ये जो है 2000 की धनराशि 3 किस्तों में दी जाएगी, कितने हज़ार रुपए की? 6000 रुपए की। ठीक है, और किसान सम्मान निधि योजना के तहत तो इस सम्मान निधि योजना का जो शुभारंभ है प्रधानमंत्री मोदी ने कहाँ से किया है? तो आपको याद रखना है उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से किया है। ठीक है, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पहाड़ी बांध नवीनीकरण परियोजना का उद्घाटन हाल ही में उत्तर प्रदेश में किया। इस परियोजना का संबंध बेतवा की किस सहायक नदी से है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, याद रखिएगा। पहाड़ी बांध नवीनीकरण परियोजना का जो है उद्घाटन किसने किया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। आपसे पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश की किस नदी पर यह किया गया है, जो कि बेतवा की सहायक नदी है। तो याद रखिएगा धसान जो है बेतवा की सहायक नदी है और इस पर जो है इस परियोजना का जो है उद्घाटन किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में पाइपलाइन जल परियोजना का जो है शुभारंभ किया गया है? तो आपको याद रखना है विशेषकर बुंदेलखंड क्षेत्र में पाइपलाइन जल योजना का जो है शुभारंभ किया गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, उत्तर प्रदेश में हाल ही में शुरू किए गए सारथी संदेश वाहिनी वाहनों का संबंध है। देखिए यूपी ट्रिपल एस सी के एग्जाम्स लगे हुए हैं, यूपी पुलिस के भी एग्जाम्स लगे हैं और ऐसे एग्जाम्स में ये क्वेश्चन जरूर देखने को मिलते हैं। क्या बोल रहे हैं? सारथी संदेश वाहिनी वाहनों का संबंध किससे है? और मैंने आपसे फिर बोला कि आपके शहर में कुछ भी बढ़ा हुआ करंट अफेयर के अकॉर्डिंग, तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा इस वीडियो में। तो याद रखिएगा परिवार नियोजन के प्रति जागरूकता के लिए इन्होंने ये वाहन स्टार्ट किए हैं, सारथी संदेश वाहिनी वाहन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2018 में भारत के सबसे गरीब चार राज्यों में से किस राज्य में सबसे अधिक सुधार देखे गए हैं? यानी 2018 में इस राज्य में सबसे अच्छे सुधार देखे गए हैं, तो वो राज्य है आपका झारखंड। इसमें जो चार सबसे गरीब राज्यों की श्रेणी में थे ये, और इनमें सब बहुत अच्छा सुधार देखा गया झारखंड के अंदर। लेकिन कहाँ पर नहीं देखा गया सुधार? कोई सुधार नहीं देखा गया मध्य प्रदेश के अंदर, कोई सुधार नहीं देखा गया उत्तर प्रदेश के अंदर, कोई सुधार नहीं देखा गया आपका बिहार के अंदर। अगर हम बात करें गरीबी सूचकांक में, तो अभी भी बिहार जो है फर्स्ट नंबर पे है, उत्तर प्रदेश आपका सेकंड नंबर पर है, मध्य प्रदेश आपका थर्ड नंबर पे है। ठीक है, लेकिन चार अगर इन राज्यों की बात करें तो झारखंड में काफ़ी अच्छे सुधार देखे गए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, केंद्र सरकार ने हाल ही में उत्तर प्रदेश के किन दो शहरों में मेट्रो रेल परियोजना को मंजूरी दे दी है? तो आपको याद रखना है कानपुर एवं आगरा में जो है मेट्रो रेल परियोजना को मंजूरी दे दी गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, प्रधानमंत्री मोदी द्वारा उत्तर प्रदेश के किस प्राचीन मंदिर के विस्तारीकरण एवं सौंदर्यीकरण के लिए मंदिर गलियारे को मंजूरी दे दी गई है? यानी इस मंदिर का विस्तारीकरण भी किया जाएगा और सौंदर्यीकरण भी किया जाएगा। तो याद रखिएगा काशी विश्वनाथ मंदिर, जिसको अहिल्याबाई होलकर जी ने बनवाया था, तो इस मंदिर का जो है विस्तारीकरण और सौंदर्यीकरण प्रधानमंत्री मोदी जी की अगली योजना के तहत किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें, उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय पुरातत्व संस्थान एवं पंडित दीनदयाल उपाध्याय की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो आपको याद रखना है ग्रेटर नोएडा में इन्होंने ये काम किया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें, प्रधानमंत्री मोदी द्वारा उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर आयुध निर्माण इकाई का शिलान्यास किया है?
तो याद रखिएगा ए के फोर्टी सेवन से यहाँ पर जो है बनाई जाएंगी और ये कहाँ पर क्या है, अमेठी के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर राष्ट्रीय कार्डियोलॉजी सम्मेलन 2019 का आयोजन किया गया? तो आपको याद रखना है लखनऊ में राष्ट्रीय कार्डियोलॉजी का जो है सम्मेलन 2019 का आयोजन लखनऊ में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, political leaders position and action on air quality in India 2014 से 19 रिपोर्ट के अनुसार भारत के उत्तर प्रदेश का वह कौन सा शहर है जो सर्वाधिक वायु प्रदूषित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको पता होगा कि कानपुर जो है पूरे भारत के अंदर सर्वाधिक वायु प्रदूषित है। और अगर हम केंद्र शासित प्रदेशित राज्य की बात करें तो वो आपका दिल्ली है। दिल्ली भी बहुत वायु प्रदूषित है, फर्स्ट नंबर पे बट कानपुर है, सेकंड नंबर पे आपका दिल्ली है, थर्ड नंबर पे आपका वाराणसी है, फोर्थ नंबर पे आपका लखनऊ है, ठीक है। ये देखिए, अब आप जो रिपोर्ट पढ़ते हो अलग अलग रिपोर्ट होगी, लेकिन इस रिपोर्ट के अनुसार फर्स्ट नंबर की पोजीशन पे क्या है, कानपुर, फिर सेकंड नंबर पे आपका दिल्ली है, थर्ड नंबर पे आपका वाराणसी है। यानी उत्तरी ही प्रदेश का तीसरा सबसे प्रदूषित वायु प्रदूषित शहर कौन सा है, वाराणसी है, और पहला आपका है कानपुर, दूसरे नंबर पे है दिल्ली, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, नीति आयोग की हालिया रिपोर्ट के अनुसार समग्र जल प्रबंधन सूचकांक में सबसे खराब भारतीय राज्यों की सूची में शामिल नहीं है। यानी जल का प्रबंधन इन्होंने अच्छा नहीं किया है, लेकिन इसमें से एक ऐसा राज्य है जो इस सूची में शामिल नहीं है। तो आपको याद रखना है यहाँ पर मध्य प्रदेश और कर्नाटक नहीं शामिल है, क्योंकि इन्होंने जल प्रबंधन के अच्छे काम कर लिए हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड व हरियाणा ये अभी भी जल प्रबंधन के खराब उसमें शामिल हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सभी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। मैं फिर बोलूँगा कि आपके शहर में जो कुछ भी हुआ है बड़ा, उसका आप कमेंट करके बताइए, जिससे कि हम लोग और क्वेश्चन आगे क्रिएट कर सकें। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आए तो please like and share. Thank you.